जुटल अज नोगोगों पुर्टस में जन्डाव लोगों की जामें नारज बंजीव हुई है हमने उपने साथी सद्रा परमाने कीए थे उसमें अब्दूर रहीम अब्दूर रसीद को कारे अला मुहम्मद आसी मुहम्मद यसूद को हुए अब्दूर आफ्ताव आलम को है रैस आहमद अब्दूर समत को हुए रमजान खान साहिद खान अर्वाश शेक सर्दार का हुए शकील एहमद मुहमद इस्माइल इस्तियाक एमद मुंबर मुस्तफा, सेख इर्फान सेख सुल्टान, फैदल गुफ्रान हैं, ये लोगों को रूल आप पैरिटी के पर कोड ने बेल दी है, इसी दर हमारे दो अर्जी और पिंडिंग है, जिसमें नौ लोग बाकी है, और खात अरुषके इंदर जिया मुस्क इसलिए रहाई मुम्किन नहीं हो पा रही थी, मगर आज 74 में होने के बाद एक बड़ी तायदात में दो दिन के अंदर इंसलिए रहाई होंगी, और इस पुरे मामले में अवल रोज से, मैं इससे पहले भी बोला क्यार हम लोग जेल में थे, हम लोगों ने इतक की उमीद छोड़ दी थी, चार सीट के बाद जब बिल रि हम जान से पहले हमारे लोग छूटने के उसमें आ गए, और मैं इसके लिए जनता दल की तरफ से मुबारक बात पेस करता हूँ, इन तमामी वकला को जो लोगों ने मेहनस से, लगन से बिगैर रोपिये पैसे की चाहत के जो काम किया है, ये वाकई माले गाउं सहर में, माले तुम ला रहे हो, मगर होसला अवजाई भी बहुत जरूरी है, हम अगर इनको कोई फीस नहीं दिये, तो होसला तो हमको देना चाहिए, और हम होसला दे रहे हैं, और ये कौम की खिदमत ही की है, इस मामले में आज चार-पांच माहिना लगबग होने पे है, मुसलसल कागज खिदमत और सहर के लिए, इन्होंने जो कुर्बानी दी है, ये काबिले मुबारक बाद है, मैं जन्तरल सेकुलर और माले गाओं सहरियान की तरफ से इनको मुबारक बाद देता हूँ, और हमारे जो भी लोग रहे गए हैं 76 में, उनके लिए भी अब ये लोग पुरी ताकर से कोसिस करेंगे, और कुछ लोगों का रिकवरी का जो सवाल है, उसके साथ भी अग्दुल अजीम खान की लीगल तिंग बैढ़ कर बातचीत करने वाली है, आज खान साहिब भी मुझे बोले थे, वो कोई मंगल के दिन नासिक रहते हैं, कि आर रात में बैटेंगे, और 76 नंबर के उस पे और जिनकी रिकवरी रहे गई है, उनकी बातचीत करेंगे, कोसिस यही है, कि रमजान से पहले एक बड़ी तायदा छुट कर आ जाए, और कुछ लोग अगर रहे जा रहे हैं, तो इंसालला वो रमजान के पहले दस दिनों में कोसिस कर रहे हैं, यह लोग क पतने ही लग नदी